कलमना थाना क्षेत्र में किराना व्यवसायी को धमकाकर एक लाख रुपए की फिरौती मांगने वाले अपराधी सनी नरेंद्र शाहू के खिलाफ नौ दिन पहले मामला दर्ज किया गया था। इस मामले में वह फरार था। गुरुवार को दिन दहाड़े वह दोबारा परिसर में दाखिल हुआ था। हवा में फायरिंग कर दुकानदार को फिर धमकाया और फरार हो गया। घटना की जानकारी मिलते ही कलमना पुलिस मौके पर पहुंची। एक घंटे चले खोज अभियान के बाद पुलिस ने सनी को गिरफ्तार कर लिया है। सनी के खिलाफ कई आपराधिक मामले दर्ज है।
गत 24 जुलाई को कलमना पुलिस ने नेताजी नगर निवासी राकेश हेमचंद शाहू की शिकायत पर सनी के खिलाफ मामला दर्ज किया था। राकेश कलमना में ही किराना का व्यवसाय करते हैं। तेईस जुलाई की रात सनी ने उन्हें फोन करके कलमना के लक्ष्मीनगर इलाके में मिलने बुलाया। राकेश वहां पहुंचे तो सनी ने जेब से दो कारतूस निकाले। मेरा लेवल कहाँ तक है देख ले, तुझे किराना दुकान चलाना है तो हर महीने मुझे एक लाख रुपए देने होंगे कहा। हफ्ता नहीं मिलने पर जान से मारने की धमकी भी दी। राकेश की शिकायत पर कलमना पुलिस ने मामला तो दर्ज किया, लेकिन सनी शहर से फरार हो गया है। गुरुवार को दोपहर साढ़े तीन बजे के दौरान सनी दोबारा राकेश की दुकान के पास पहुंचा। उन्हें फिरौती के लिए धमकाने लगा। अपनी कमर से एक देसी पिस्तौल निकाली, हवा में फायर कर जान से मारने की धमकी दी और फरार हो गया। घटना की जानकारी मिलते ही इंस्पेक्टर देवेंद्र ठाकुर अपने दल के साथ मौके पर पहुंचे। सनी फिर से शहर से बाहर भागने की तैयारी में ही था कि उससे पहले ही पुलिस ने उसे भंडारा रोड से गिरफ्तार कर लिया।
आज रोजी तक्रारदार नामे हेमचंद सहारे हेमचंद शाहू यांची भरतवाडा या ठिकाणी किराणा दुकान आहे. त्या दुकानामध्ये सन्नी शाहू नावाच्या व्यक्ती याने खंडणी मागण्याच्या कारणावरून गोळीबार केलेला होता. त्या त्यानंतर पोलीस स्टाफ लगेच तिथे पोहोचला आणि आम्ही आरोपीचा शोध घेऊन त्याला तात्काळ ताब्यात घेतलेले आहे. त्यांच्या तक्रार तक्रारीवरून पोलीस स्टेशनला गुन्हा नोंद केलेला आहे.
देवेंद्र ठाकुर, वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक कलमना। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।